hello freinds, मेरे इस चैनल पे आपका आज फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लाया हूँ mobile phone का block diagram. जी हाँ, आज के चैप्टर में हम बात करने वाले हैं mobile phone के block diagram के बारे में। यदि आप एक परफेक्ट mobile phone technician बनना चाहते हैं तो ये चैप्टर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। मेनली मैं बता दूं आपको block diagram होता क्या है। देखिए, जो रिपेयरिंग होती है इसके थ्री लेवल होते हैं। आपने सुना होगा L one, L two and L three. L one और एल टू लेवल का मतलब होता है कि जब mobile phone में एल सीरीज को चेंज करके या किसी पार्ट को चेंज करके हम रिपेयरिंग करें तो उसको एल वन और एल टू लेवल की रिपेयरिंग कहते हैं। लेकिन मैं अगर एल थ्री लेवल की बात करूं तो इस लेवल में हम mobile phone की आईसीज को रिप्लेस करके रिपेयर करते हैं और हम फ़ोन के इंटरनली जो फॉल्ट होते हैं उसको डायग्नोस करके रिपेयरिंग करते हैं, तो उसको लेवल थ्री की रिपेयरिंग कहते हैं। तो जब हम, जिसको हम चिप लेवल रिपेयरिंग बोलते हैं, तो जब हम एल थ्री लेवल की रिपेयरिंग करेंगे या सीखेंगे तो उस कंडीशन में हमें किसी भी फ़ोन का block diagram के बारे में अच्छी जानकारी होनी ज़रूरी है। मतलब यूं कहें कि ये जो block diagram आज का चैप्टर में मैं जो बताने वाला हूँ ये बेस है किसी भी mobile phone का। आप यकीन मानिए, जब भी आप फॉल्ट को फाइंड आउट करोगे तो इसकी ज़रूरत आपको काफ़ी पड़ने वाली है। जैसे एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, इस block diagram में हम सीखेंगे कि हमारे mobile phone में कौन-कौन सी आईसीज होती है। मैं किसी एक फ़ोन की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको किसी भी मोबाइल का basic structure बताने वाला हूँ। यानी चाहे वो माइक्रोमैक्स का मोबाइल हो, चाहे वो सैमसंग का मोबाइल हो, चाहे वो आईफोन हो, उसके अंदर का जो बेसिक फंडामेंटल होता है कि किसी भी फ़ोन में कौन-कौन सी आईसीज होती है और किस आईसीज की कनेक्टिविटी किन-किन आईसीज से होती है और इसमें कौन-कौन से सेक्शंस होते हैं। तो यदि आप फाइनली इसको जान लेंगे अच्छे से, तो जब, जब भी आप कोई भी फ़ोन को रिपेयरिंग करेंगे तो उस कंडीशन में जब कोई फॉल्ट आएगा आपके आंख के सामने और जब आप उसको रिपेयर करने के लिए बैठेंगे तो आपके माइंड में तुरंत अचानक ये चीज़ तो ज़रूर आएगी कि ये जो मैं फॉल्ट रिपेयर कर रहा हूँ वो किस आईसी से कनेक्टेड है। तो वही चीज़ मैं आपको इस block diagram में बताने वाला हूँ। तो चैप्टर स्टार्ट करने के पहले यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये जो block diagram आप देख पा रहे हैं इसमें ऑलमोस्ट मैंने जितने भी सेक्शंस होते हैं ये कवर किए हैं।
और जो भी mobile phone होते हैं इससे आप पूरा समझ सकते हैं कि mobile phone में कितने सेक्शंस होते हैं और कैसे काम करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जैसे कोई भी mobile phone हो उसमें एक बड़ा प्रोसेसर लगा होगा जिसको हम सीपीयू बोलते हैं। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये जो सीपीयू होता है ये हमारे mobile phone के जितने भी सेक्शंस होते हैं उनको कमांड देता है और हमारे mobile phone को प्रोसेस करता है। तो ये मेन आईसी जो सभी mobile phone में होगी, चाहे वो आईफोन हो चाहे वो एक छोटा भी फ़ोन हो नोकिया का, सब में एक सीपीयू प्रोसेसर होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यू थ्री एक प्रोसेसर लगा हुआ है। उसके बाद हर mobile phone में एक पावर सेक्शन होगा और जो पावर सेक्शन होगा ये इसके अंदर जो आईसी लगती है इसको हम पीएमआईसी के नाम से जानते हैं, जिसको हम बोलते हैं पावर मैनेजमेंट आईसी। ये एक पावर आईसी होती है। तो ये जो जितनी भी आईसीज हैं हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ कि हमारा mobile phone का जो बेसिक डायग्राम क्या होता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं बैटरी से। <clears throat> तो देखिए यहाँ पे बैटरी जो लगी है, चाहे वो नोकिया का मोबाइल हो चाहे वो आईफोन हो, सभी फ़ोन्स में 3.7 वोल्ट की बैटरी लगी होती है। तो यहाँ पे ये बैटरी है। तो ये बैटरी स्पेस ये बेसिकली काम कैसे करता है हमारा फ़ोन, जैसे ही हम mobile phone के अंदर बैटरी पुट करते हैं, इंसर्ट करते हैं, या कुछ mobile phone के अंदर इंटरनल बैटरी भी यूज़ होती है तो ऑटोमेटिक वो कनेक्ट रहती है। तो 3.7 वोल्ट की सप्लाई पावर आईसी के अंदर जाती है। ये इस कंडीशन में आपका फ़ोन ऑन नहीं है, ये ऑफ कंडीशन में भी 3.7 वोल्ट पावर आईसी के अंदर होती है। और जैसे ये 3.7 वोल्ट की सप्लाई पावर आईसी के अंदर जाती है तो पावर आईसी ऑटोमेटिक 2.8 वोल्ट की सप्लाई हमारे mobile phone के ऑन ऑफ स्विच पर आउटपुट करती है। ये एक बेसिक फंडामेंटल है, कोई भी फ़ोन हो, चाहे वो सी डी एम ए हो, चाहे वो जी एस एम हो, चाहे बड़ा हो चाहे छोटा हो, ये जो बेसिक चीज़ है ये सब में सेम होगी, आप याद रखिएगा। और याद रखिएगा जो ऑन ऑफ स्विच होता है उसका उसकी कनेक्टिविटी हमेशा कहाँ होगी, पावर आईसी से होगी। ऑन ऑफ स्विच की कनेक्टिविटी पावर आईसी से ही होगी, उसकी वोल्टेज पावर आईसी से ही आएगी। और जैसे ही आप ऑन ऑफ स्विच को प्रेस करते हैं, हम ऑन ऑफ स्विच को प्रेस करते हैं तो जो ऑन ऑफ स्विच पर 2.8 या 1.8 की सप्लाई होती है, अलग-अलग फ़ोनों में वोल्टेज थोड़ी बहुत वेरी कर सकती है, डिफरेंस हो सकता है। तो यहाँ पे सप्लाई शॉर्ट होती है और पावर आईसी को तुरंत सेंस हो जाता है कि हमें फ़ोन ऑन करना है, और पावर आईसी अपनी पूरी आउटपुट वोल्टेजेस आउटपुट करती है और हमारा फ़ोन ऑन हो जाता है। ये मेन बेसिक फंडा होता है किसी भी mobile phone का।
अब देखिए यहाँ पे अब पावर आईसी का क्या काम होता है मैं बताता हूँ। देखिए हमारे mobile phone में बैटरी 3.7 वोल्ट ही होती है, लेकिन हमारे mobile phone में कई सारी आईसीज लगी होती है। जैसे सिग्नल आईसी होती है, वाईफाई आईसी होती है, ब्लूटूथ आईसी होती है, एफएम आईसी होती है, ऑडियो आईसी होती है, कई सारी आईसीज लगती है। तो इन आईसीज को अलग अलग वोल्टेजेस चाहिए। जैसे किसी आईसी को 1.8 वोल्ट चाहिए, किसी आईसी को 2.8 वोल्ट चाहिए, किसी आईसी को 1.2 वोल्ट चाहिए। तो हमारी जो पीएमआईसी होती है, पावर मैनेजमेंट आईसी होती है, ये 3.7 वोल्ट बैटरी का लेके और इसको रेगुलेट करके अलग अलग आईसीज को अलग अलग वोल्टेजेस प्रोवाइड करती है और इससे हमारा फ़ोन प्रॉपर फंक्शनिंग करता है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि पावर आईसी क्या काम करती है। तो हर टाइप के फ़ोन्स में पावर आईसी लगी होगी। हाँ, फ़र्क ये हो सकता है कि किसी किसी फ़ोन में एक की जगह दो पावर आईसी लगी हो। होता है, अगर आप बड़े फ़ोन देखेंगे तो हो सकता है दो आईसी हो, एक स्मॉल आईसी होती है पावर की, एक बिग आईसी होती है। कुछ सेक्शंस एक दूसरी आईसी से जुड़ जाते हैं और कुछ जैसे जितना बड़ा मोबाइल होगा उसमें सेक्शंस ज़्यादा हो जाएंगे तो उनको ज़्यादा पावर सप्लाई की ज़रूरत होगी, तो हो सकता है कि दो आईसीज हों, लेकिन होगी ज़रूर। तो ये बेसिक आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो पावर आईसी होती है इससे क्या-क्या चीज़ें कनेक्ट होती है मैं आपको बता दूं। देखिए पावर आईसी जो होती है इससे mainly on off switch connect होगा, बैटरी भी कनेक्ट होगी, और अगर हमारे फ़ोन में अगर जो वाइब्रेटर होता है, जो मोटर जब वाइब्रेशन करता है हमारा मोबाइल, ये भी पावर आईसी से ही कनेक्ट होता है, मतलब पावर आईसी से ही इसको वोल्टेज मिलती है। इसके अलावा देखिए इस फ़ोन के अंदर जो ऑडियो है, ऑडियो आईसी, ये भी पावर आईसी के अंदर कनेक्ट है। मतलब हमारे फ़ोन में एक ऑडियो सेक्शन होता है और ये जो सेक्शन होता है ये इस सेक्शन से हमारे mobile phone में स्पीकर, रिंगर जो टोन बजती है और जो वाइब्रेटर, ये तीनों ये ऑडियो आईसी से कनेक्ट होता है। इसके अलावा जो हेडफोन, जो माइक होता है, जो ईयरफोन हम यूज़ करते हैं, ये भी पावर आई ऑडियो आईसी से कनेक्ट होता है। तो ये जो ऑडियो आईसी हो सकता है सेपरेट लगी हो किसी फ़ोन में, अलग से लगी हो ऑडियो आईसी, या कई बार होता है कि ये ऑडियो आईसी हमारी पीएमआईसी यानी पावर आईसी से ही में के अंदर ही इंक्लूड हो, लेकिन होगी ज़रूर। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। तो जितने भी साउंड सेक्शंस हैं ये हमारे ऑडियो आईसी से कनेक्टेड होते हैं। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बताऊं कि जो बड़े फ़ोन्स होते हैं उसके अंदर जो रिंगर होता है, रिंगर के साउंड को बूस्टअप करने के लिए अलग से हो सकता है कि रिंगर आईसी लगी हो, जिसको हम ऑडियो एम्पलीफायर आईसी बोलते हैं, तो ये भी हो सकता है। ये एक बेसिक फंडामेंटल है। हो सकता है कि कोई छोटा फ़ोन हो तो उसके अंदर डायरेक्ट ऑडियो आईसी से कनेक्टिविटी हो और उसके अंदर कोई आईसी ऑडियो साउंड के लिए ना लगी हो। और अगर कोई बड़ा फ़ोन हो सकता है कि ऑडियो आईसी होगी ही, उसके साथ साथ साउंड को बूस्टअप करने के लिए एक और ऑडियो एम्पलीफायर लगा लगा हो सकता है छोटी आईसी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो ये ये फंक्शन मैंने आपको बता दिया पावर आईसी का और ऑडियो आईसी का। अब हम बात करते हैं चार्जिंग। देखिए, जो हमारा चार्जिंग जैक होता है किसी भी mobile phone में, आजकल आपने देखा होगा कि माइक्रो यूएसबी चार्जिंग जैक आता है और अभी नया आपने देखा कि टाइप सी भी आ गया, आ चुका है। और इसके पहले नोकिया में टू पिन के चार्जर यूज होते थे। तो चार्जिंग जैक का काम होता है mobile phone को चार्ज करना, लेकिन इसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि आजकल मोबाइल में चार्जिंग जैक का यूज़ हम डेटा ट्रांसफ़र के लिए भी करते हैं। मोबाइल को कंप्यूटर से कनेक्ट करके हम डेटा को ट्रांसफ़र करते हैं। तो ये जैक के और भी काम है। तो ये जो चार्जिंग होता है ये स्पेशली mobile phone को चार्ज करने का काम करता है, डेफिनेटली आपको पता है। तो इसके लिए एक चार्ज आईसी भी होती है हर फ़ोन के अंदर, ऑलमोस्ट हर फ़ोन के अंदर एक चार्ज आईसी लगी होगी, ठीक है। तो जैसे ही हम यहाँ पे चार्जिंग लगाए इस पॉइंट पे, तो ये जो 6 वोल्ट की सप्लाई चार्ज आईसी के अंदर जाती है 5 टू 6 वोल्ट, और ये जो चार्ज आईसी होती है ये अपनी आउटपुट सप्लाई देती है, और ये सप्लाई वैसे बैटरी पे भी जाती है, जो बैटरी होती है उस पे भी जाती है, और इसके अलावा ये जो सप्लाई होती है हमारी ये पावर आईसी पे भी जाती है और सीपीयू पे भी जाती है, ठीक है। तो ये चार्ज आईसी हमेशा लगी होगी। और कुछ mobile phone में जो चार्ज आईसी होती है वो पावर आईसी के अंदर भी इनबिल्ट होती है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। अगर किसी फ़ोन में अगर चार्ज आईसी आप अगर अलग से नहीं लगी होगी तो ये ऑलमोस्ट पावर आईसी के अंदर इनबिल्ट होगी, तो ये कॉमन सी बात है। अब हम बात करते हैं आगे सेंसर्स की। हमारे mobile phone में जितने भी सेंसर्स होते हैं मल्टीमीडिया फ़ोन में, जैसे एक्सीलरोमीटर सेंसर हुआ, प्रॉक्सिमिटी सेंसर हुआ, मैग्नेटोमीटर सेंसर हुआ, एम्बिएंट लाइट सेंसर सेंसर हुआ, बैरोमीटर सेंसर हुआ, ये जितने भी सेंसर्स होते हैं ये ऑलमोस्ट ना सीपीयू से कनेक्ट होते हैं। ये जो सेंसर्स होते हैं ऑन बोर्ड भी लगे होते हैं या फ्लैक्स के थ्रू mobile phone के पीसीबी में कनेक्ट होते हैं, लेकिन इन सभी सेंसर्स की कनेक्टिविटी डायरेक्ट सीपीयू से होती है। कई बार क्या होता है, इन सेंसर्स के ट्रैक में कुछ कंपोनेंट्स या कोई आईसी ड्राइवर्स लगे हो सकते हैं।
या ना लगे हो तो ये सीपीयू से ही डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं, चाहे कोई भी फ़ोन हो। सेंसर्स के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, जैसे एग्जांपल आप जब किसी को कॉल करते हैं तो कॉल करते दौरान आपकी जैसे ही आप फ़ोन को कान के पास लाते हैं, अपने ईयर के पास, वैसे ही आपके डिस्प्ले की लाइट ऑफ हो जाती है। तो यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी सेंसर काम करता है। इसके अलावा आप जब धूप में जाते हैं तो ऑटोमेटिक आपके फ़ोन के डिस्प्ले की लाइट एडजस्ट होती है, ये हमारा एम्बिएंट लाइट सेंसर काम करता है। इसके अलावा जो जीपीएस होता है, डायरेक्शन होती है, इसके लिए मैग्नेटोमीटर सेंसर, मतलब बहुत सारी चीज़ें काम करती हैं। इसकी एक डिटेल में अलग से एक वीडियो डाल के बताऊंगा आपको सेंसर्स के बारे में। तो हमारे फ़ोन में जितने भी सेंसर्स होते हैं ये सीपीयू से कनेक्टिविटी इनकी होती है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं एचडीएमआई ट्रांसमीटर। हमारे जो आईपैड्स होते हैं, जैसे एंड्रॉयड के जो आईपैड्स आते हैं, उसमें कई आईपैड्स में एचडीएमआई पोर्ट भी होता है, जो एक कनेक्टिविटी के लिए होता है। ये ऑलमोस्ट फ़ोन में नहीं कम आते हैं, लेकिन आईपैड्स में हो सकता है। तो इसका भी जो कनेक्शन होता है वो सीपीयू से होता है। हाँ, ये हो सकता है कि इसके बीच में कोई ड्राइवर लगा हो, कोई ड्राइवर लगा हो, लेकिन इसका भी कनेक्शन सीपीयू से होता है। अब हम बात करते हैं mobile phone की डिस्प्ले की। तो देखिए, जो mobile phone की जो डिस्प्ले होती है, ये इसका भी कनेक्शन डायरेक्ट सीपीयू से होता है और इसके सीपीयू के अंदर जो इसका डिस्प्ले कंट्रोल करने का जो आ, हमारा होता है वीडियो प्रोसेसर होता है, ये डिस्प्ले के अंदर इनबिल्ट होता है, जो डिस्प्ले के लिए सिग्नल जनरेट करता है। हाँ, आपको ज़्यादातर फ़ोन्स में मिल जाएंगे डिस्प्ले ड्राइवर्स मिल जाएंगे। मतलब जो फ़ोन्स होते हैं उसमें डिस्प्ले से के लिए जो सीपीयू से सिग्नल्स आते हैं उसके लिए बीच में कुछ डिस्प्ले ड्राइवर्स होंगे जो सिग्नल्स को फ़िल्टर करने के लिए यूज़ होते हैं। और जब वो ड्राइवर्स ख़राब हो जाते हैं तो उस कंडीशन में आपकी डिस्प्ले वाइट हो जाती है या बिल्कुल आती नहीं है। तो ये फंडा होता है डिस्प्ले का। कई बार आपने देखा होगा कि डिस्प्ले को हम बार बार चेंज कर देते हैं और उसके बाद भी डिस्प्ले नहीं आती है। तो उस कंडीशन में हम और उस फ़ोन में यदि डिस्प्ले आईसी नहीं है तो फिर हमें सीपीयू को रिवॉल्व करना होता है, उसकी बॉस ड्राई हो जाती है। यदि डिस्प्ले आईसी है तो हम उसको चेंज करके भी फ़ोन को रिपेयर कर सकते हैं। तो डिस्प्ले का सीधा सा है कि डिस्प्ले जो सेक्शन होता है इसके अंदर या तो डिस्प्ले ख़राब होती है या फिर आपको चेक करना होगा कि सीपीयू से जो सिग्नल आ रहे हैं उसके बीच में कोई ना कोई आईसी लगी होगी जो डिस्प्ले के सिग्नल्स को फ़िल्टर करती हो या प्रोटेक्ट करती है, प्रोटेक्शन ड्राइवर भी लगे होते हैं, और या तो फिर आपका सीपीयू ख़राब होगा। तो ये मेन इसका सिस्टम होता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे यहाँ पे कैमरा लगा है। देखिए, हमारे फ़ोन में एक या तो फ्रंट कैमरा होता है जिसको हम सेल्फी कैमरा बोलते हैं, और एक जो मेन कैमरा होता है सेकेंडरी कैमरा होता है। ये जो कैमराज होते हैं इनका भी, इनकी भी जो कनेक्टिविटी होती है उस डायरेक्ट सीपीयू से होती है। ये कनेक्टिविटी सीपीयू से होती है और इसके अंदर जो प्रोसेसर होता है ये इनको कमांड करता है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कैमरास की कुछ सप्लाइयाँ जो होती है ड्राइवर्स के थ्रू आती है। तो हो सकता है कि कैमरे के सेक्शन में छोटे-छोटे पावर सप्लाई के लिए ड्राइवर्स लगे हों, five pin six pin transistors लगे हों जो इनको सप्लाई देते हों, तो उनके ख़राब होने से भी कैमरे के अंदर सप्लाई कैमरा प्रॉपर काम नहीं करेगा। तो ये चीज़ आपको देखना है। बाकी फाइनली कैमरे की जो कनेक्टिविटी कहाँ से होती है, ये सीपीयू से होती है। हम इसको हंड्रेड परसेंट बोल सकते हैं, कोई भी मोबाइल हो, कैमरे की कनेक्टिविटी पावर आईसी से नहीं होती है। कैमरे की कनेक्टिविटी कहाँ से होती है, सीपीयू से होती है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कीबोर्ड। अगर हमारा की कीपैड वाला फ़ोन है, जो पुराने मॉडल आते थे, अब तो खैर सभी फ़ोन टच वाले आने लगे हैं, लेकिन यदि कीपैड वाला फ़ोन है तो कीपैड की भी कनेक्टिविटी डायरेक्ट सीपीयू से होती है, डायरेक्ट। और जैसे ही हम कीपैड पे कोई की को प्रेस करते हैं तो उसको डायरेक्ट सीपीयू सेंस करता है। इसकी कनेक्टिविटी और किसी आईसी दूसरी से नहीं होती है, जैसे पावर आईसी, ऑडियो आईसी से नहीं होती है। ये डायरेक्ट कनेक्टिविटी कहाँ से होती है, सीपीयू से होती है। तो जो कीबोर्ड होता है और सीपीयू होता है, इसके बीच में ऑलमोस्ट फ़ोन्स में छोटी-छोटी ग्लास आईसीज लगी होती है, जो काम क्या करती है कि सीपीयू के जितने सिग्नल्स आते हैं उनको फिल्टर फिल्टर करने का काम करती है। उसको हम प्रोटेक्टर भी बोलते हैं, वो प्रोटेक्ट भी करती है। तो वो जो ड्राइवर होते हैं ग्लास के, वो लगे होते हैं और उनके ख़राब होने से भी कीपैड या तो प्रॉपर काम नहीं करता है या फिर टोटली काम नहीं करता है। तो आप हमेशा याद रखें कि कीपैड की जो कनेक्टिविटी होगी वो सीपीयू से होगी और कीपैड के लिए सीपीयू के बीच में कीपैड आईसी लगी होगी। यदि किसी फ़ोन में कीपैड आईसी नहीं लगी है तो उस कंडीशन में आपके सीपीयू में प्रॉब्लम आ सकती है, तो सीपीयू को आपको रिबॉल करना पड़ेगा या हीट करना होगा। यदि कीपैड आईसी लगी है तो उसको आप रिप्लेस करके कीपैड को रिपेयर कर सकते हैं। तो ये बेसिक चीज़ है। अब हम आते हैं ऊपर, यहाँ पे हमारे फ़ोन में जीपीएस का एक फीचर्स ऐड हो गया है। जितने भी मल्टीमीडिया फ़ोन आते हैं ट्रैक ट्रैकिंग के लिए जीपीएस सेक्शन ऐड हो चुका है। इसके अलावा डब्ल्यू लेन है वाईफाई सेक्शन तो होता ही है, B T N है Bluetooth section, F M and N F C ये नया ये भी ऐड हो चुका है। ये जितने भी सेक्शंस होते हैं ये सेक्शंस के लिए श्योर आईसी दी होगी फ़ोन के अंदर, और इन आईसीज का कनेक्शन सीपीयू से होता है, इनका भी कनेक्शन सीपीयू से होता है। मतलब जो हमारे फ़ोन में वाईफाई चलता है या ब्लूटूथ चलता है या एफएम चलता है, एनएफसी या जीपीएस, इन सभी के लिए या तो एक बड़ा ड्राइवर दिया होगा, एक आईसी दी होगी, या फिर हो सकता है कि ब्लूटूथ और वाईफाई के लिए एक आईसी दी हो, एनएफसी एफएम के लिए और दूसरी आईसी दी हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन ये आईसी होगी ज़रूर आपके फ़ोन में, किसी भी फ़ोन में, और इन आईसीज का कनेक्शन डायरेक्ट सीपीयू से होता है। अब हम बात करते हैं टच स्क्रीन के लिए। आजकल जितने भी हमारे फ़ोन आ रहे हैं टच वाले, जिसमें टच स्क्रीन होती है, इसके अंदर सबसे पहले तो अगर किसी भी फ़ोन की टच काम नहीं करती है तो डेफिनेटली टच स्क्रीन ही ख़राब होती है, ऑलमोस्ट टूट जाती है या क्रैक हो जाती है या फिर इंटरनली प्रॉब्लम आ जाती है। तो हम सबसे पहले टच स्क्रीन को चेंज करते हैं। यदि इसके बाद भी टच काम नहीं करती है तो टच स्क्रीन का भी डायरेक्ट कनेक्टिविटी सीपीयू से होती है, कोई भी फ़ोन हो डायरेक्ट कनेक्टिविटी सीपीयू से होती है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। हाँ, टच स्क्रीन और सीपीयू के बीच में कई बार यहाँ पे टच आईसी भी लगी होती है और इस टच आईसी के ख़राब होने से भी टच आई टच स्क्रीन काम नहीं करेगी। तो जब भी आप टच के फॉल्ट को रिपेयर करें तो पहले टच स्क्रीन चेंज करके देख लें, और अगर अभी भी प्रॉब्लम सेम है तो उस कंडीशन में आपको ये ध्यान रखना है कि श्योर टच आईसी होगी। आपको ढूंढना है टच आईसी और उसको रिपेयर करके देखना है। और बाय the way अगर टच आईसी किसी फ़ोन में नहीं है तो फिर ये फॉल्ट डायरेक्ट कहाँ से आएगा, सीपीयू से। तो उस कंडीशन में हमें सीपीयू को हीट देना होता है या इसको रिवॉल्व करके लगाना होता है। अब हम बात करने वाले हैं सिम कार्ड के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल के जितने भी mobile phone यूज़ हो रहे हैं उसके अंदर सिंगल सिम कार्ड या डबल सिम कार्ड का सॉकेट रहता है। Almost double SIM card use हो रहे हैं आजकल। तो ये जो सिम सेक्शन होता है हमारा, ये हमेशा सीपीयू से कनेक्ट होता है। आपने कभी ध्यान दिया होगा कि जो सिम सॉकेट होता है इसकी सिक्स पिन्स होती हैं, और ये जो सिक्स पिन होती है इसमें एक पिन ऐसी होती है जिस पे सप्लाई पावर आईसी से आती है, और बाकी की जो पांच पिनें होती है उसमें ग्राउंड होती है, और चार पिनों की सप्लाई हमेशा सीपीयू से आती है। ये एक कॉमन चीज़ है, चाहे वो कोई भी फ़ोन हो। तो हम कह सकते हैं कि सिम कार्ड की एक पिन हमेशा पावर आईसी से कनेक्ट होगी और बाकी की जो चार पिनें होती है वो सीपीयू से कनेक्ट होती है और एक पिन ग्राउंड होती है। ये इसका basic structure होता है। तो ये चीज़ होती है सिम कार्ड के लिए। अब हम बात करते हैं, आगे चलते हैं सिस्टम मेमोरी। जो सिस्टम मेमोरी होती है वो रैम होती है, और जो रैम होती है वो हर mobile phone के अंदर होती है। आपने सुना होगा कि फ़ोन के अंदर टू जी बी की रैम है, कि सिक्स जी बी रैम है, कि ट्वेल्व जी बी रैम है, कि सिक्सटीन जी बी रैम है। तो रैम होती है, और रैम से हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि जितनी ज़्यादा रैम होगी हमारे mobile phone की स्पीड भी उतनी ही ज़्यादा होगी। तो जो रैम होती है वो हमेशा सीपीयू से कनेक्टेड होती है, और कई सारे नए मॉडल्स फ़ोन आ रहे हैं उसमें रैम जो होती है वो सीपीयू के अंदर भी इनबिल्ट होता है। कई बार डबल डेकर आईसीज आती है सीपीयू के अंदर जो रैम इनबिल्ट होती है, तो ये आप देख सकते हैं। लेकिन अगर बाहर भी होगी तो ये हमेशा सीपीयू से कनेक्टेड होगी और इसके अंदर कोई ड्राइवर नहीं लगा होता है, ये डायरेक्ट इसकी कनेक्टिविटी सीपीयू से होती है। अब हम बात कर, और ये साइज में काफ़ी बड़ी आईसी होती है।
अब हम बात करते हैं मास स्टोरेज। ये हमारे mobile phone का एक काफ़ी इम्पोर्टेंट चिप होता है। इसके अंदर हमारे mobile phone का पूरा डेटा स्टोर होता है। आपने सुना होगा कि हमारा फ़ोन एट जी बी का है या सिक्सटीन जी बी का है या सिक्सटी फोर जी बी का है या वन ट्वेंटी एट जी बी का है। तो ये जो जी बी की हम जब बात करते हैं तो ये हमारा जो पूरा डेटा ना इसी आईसी में स्टोर होता है। इसको हम E M M C chip भी बोलते हैं। और ये चिप हमेशा सीपीयू के पास लगी होगी, जहाँ भी होगी सीपीयू के पास लगी होगी। और ये चिप कभी भी किसी भी आईसी के साथ इनबिल्ट नहीं आती है, ये हमेशा सेपरेट लगी होती है। ये अलग अलग कंपनीज़ की लगी होती है, जैसे सैमसंग की भी आती है, तोशिबा की भी आती है, इस तरीके से अलग अलग कंपनी की लगी होगी। और ये जो चिप होगी हमेशा प्रोसेसर के पास ही लगी होगी, इसकी पहचान होती है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे दूसरा पार्ट है, ये यहाँ पे लिखा है एसडी कार्ड। ये जो एसडी कार्ड मतलब होता है कि जहाँ पे हम मेमोरी कार्ड इंसर्ट करते हैं जिस सॉकेट में, ये वो सॉकेट है। और हमेशा याद रखिएगा कि कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, उसके अंदर जो एसडी कार्ड इंसर्ट होगा ना, उसकी जितने भी पिनों पे सप्लाई आएंगी वो डायरेक्ट सीपीयू से आती हैं, डायरेक्ट सीपीयू से आती है। इसमें बस एक पिन ऐसी होती है जिस पर सप्लाई पावर आईसी से आती है, इसके अलावा जितनी भी पिनें होती है वो उस पर सप्लाई पूरी सीपीयू से आती है। हाँ, ये हो सकता है कि एसडी कार्ड को जो सप्लाई सीपीयू से आ रही है इसके बीच में कोई ड्राइवर आईसी लगी हो। यदि ड्राइवर आईसी लगी है तो वो ख़राब होगी, और ड्राइवर आईसी नहीं लगी है तो आप सीपीयू को फॉल्टी के लिए चेक कर सकते हैं। इसके अलावा हो सकता है कि आपका जो एडेप्टर ख़राब हो जिसमें आप एसडी कार्ड लगा रहे हैं उसकी पिनें टूट गई हो, ये आगे का प्रोसीजर है। लेकिन मैं आपको अभी बता दूं कि इसकी कनेक्टिविटी हमेशा सीपीयू से होती है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यहाँ पे छूट छूट गया एक चीज़, जो मैंने चार्ज आईसी का आपको सेक्शन बताया था। देखिए चार्ज आईसी के अंदर क्या होता है कि अगर मैं माइक्रो यूएसबी की बात करूं तो इसके अंदर फाइव पिन्स होती हैं। एक पिन होती है पॉजिटिव, एक पिन होती है नेगेटिव, एक पिन होती है आर एक्स और एक पिन टी एक्स। ये चार पिनें सबसे इंपॉर्टेंट होती है। तो मैं आपको बताऊं कि जो चार्जिंग होती है उसके लिए चार्जिंग पॉजिटिव नेगेटिव से हमारा चार्ज होता है फ़ोन, और जो हमारी आर एक्स और टी एक्स की पिनें होती है वो डेटा ट्रांसमिटिंग के लिए यूज़ में लाई जाती हैं। तो जो चार्जिंग आईसी की कनेक्टिविटी हमारा जो जब हम चार्जिंग लगाते हैं तो उस कंडीशन में mobile phone को चार्ज करने के लिए चार्ज आईसी यहाँ पे इम्पोर्टेंट होती है। मतलब चार्जिंग के जो positive negative pin charge IC से कनेक्ट होगी, लेकिन जो दो बची पिनें होती है वो डायरेक्ट प्रोसेसर से कनेक्ट होती है।
वो डायरेक्ट प्रोसेसर से कनेक्ट होती है। और इसके अलावा जो चार्जिंग आईसी की पॉजिटिव और चार्जिंग जैक की पॉजिटिव और नेगेटिव पिंस होंगी, वो चार्ज आईसी से कनेक्ट होंगी। ये इसमें डिफरेंसेस होते हैं। इसके अलावा जो टाइप सी के जैक नए वाले आ रहे हैं, इसमें काफ़ी पिंस होती हैं, उनमें भी ऑलमोस्ट पिनें सीपीयू से कनेक्ट होती है और बाकी जो mobile phone को चार्ज करना है वो पिनें चार्ज आईसी से कनेक्ट होंगी। ये एक कॉमन चीज़ होती है, आपको किसी भी फ़ोन में ये चीज़ पता होनी चाहिए। अब हम सबसे बड़े सेक्शन की बात करते हैं, ये है आरएफ सेक्शन यानी सिग्नल नेटवर्क सेक्शन। जो हमारे फ़ोन का नेटवर्क सेक्शन होता है, इसके दो रास्ते होते हैं। एक रास्ते को हम बोलते हैं आर एक्स ट्रैक और एक रास्ते को बोलते हैं T X track. Are x यानी जहाँ से सिग्नल्स हमारे फ़ोन के अंदर आते हैं और टी एक्स मतलब जहाँ से सिग्नल हमारे फ़ोन से बाहर जाते हैं। तो ये जो हमारा सिग्नल सेक्शन काफ़ी बड़ा सेक्शन होता है, इसके अंदर पीएफओ पावर एम्पलीफायर लगा होता है और सिग्नल आईसी जो आरएफ सिग्नल को प्रोसेस करने के लिए लगी होती है। ये काफ़ी बड़ा सेक्शन होता है और इस सेक्शन की पूरी जो कनेक्टिविटी होती है वो सीपीयू से भी होती है और कुछ और ऑडियो आईसी से भी होती है। ये जो आरएफ सेक्शन होता है, इसके अंदर जो आरएफ सिग्नल आते हैं, ये जो आरएफ आईसी होती है उस सिग्नल को डिकोड करती है और फिर हमारी जो ऑडियो, फिर ये प्रोसेसर के अंदर जाते हैं और फिर प्रोसेसर से सिग्नल निकल के ऑडियो आईसी के अंदर आता है और ऑडियो आईसी उस डिजिटल जो एनालॉग सिग्नल्स होते हैं उसको ऑडियो सिग्नल में यानी डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करके और माइक और स्पीकर को जब सप्लाई देती है तो हम आवाज़ को सुन पाते हैं और जो माइक से हम बोलते हैं उस सिग्नल को प्रोसेस करके और सिग्नल सेक्शन के थ्रू आउट करती है। तो ये काफ़ी लंबा प्रोसीजर है सिग्नल सेक्शन का। तो इस तरीके से आपने देखा कि ये हमारे फ़ोन के अंदर ये प्रोसीजर होता है और ये सिस्टम होता है, इस हिसाब से हमारा फ़ोन पूरा सर्किट हमारा काम करता है। इस डायग्राम को समझने के बाद आप इतना तो जान ही गए होंगे कि यदि मैं कहूँ कि टच स्क्रीन फ़ोन की काम नहीं कर रही है, चाहे वो मोबाइल कोई भी हो, तो आप इतना सोच सकते हैं कि या तो टच ख़राब होगी या टच की कोई आईसी लगी होगी या फिर ये पूरी कनेक्टिविटी जो टच की होती है वो सीपीयू के साथ होती है। तो ये तो आप समझ गए होंगे, ये एक बेसिक कॉन्सेप्ट होता है। इसके बाद जब आप ट्रेसिंग करेंगे तो उसमें आप डायग्नोस करेंगे कि ये आईसी कितने पिन की होगी, टच आईसी हो, किस मॉडल में होती है या किस मॉडल में नहीं होती है। लेकिन एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। जैसे मैंने सिम बताया, यदि मान लीजिए सिम काम नहीं कर रहा है और मैं आपसे पूछूं कि इसके लिए आप क्या करेंगे, तो आप इतना तो बता ही सकते हैं कि जो सिम होता है, सिम सॉकेट, किसी भी मोबाइल में उसकी एक पिन को सप्लाई पावर आईसी से आती है और बाकी पिनें कनेक्ट होती है सीपीयू से। तो इतना तो श्योर है या तो पावर आईसी से आने वाले ट्रैक में प्रॉब्लम होगी या फिर सीपीयू से आने वाले ट्रैक में प्रॉब्लम होगी। ये एक कॉमन बेसिक नॉलेज होती है। यदि मैं बात करूँ मेरे फ़ोन का मेमोरी, मेरे फ़ोन में मेमोरी कार्ड काम नहीं कर रहा है, तो आप फर्स्ट प्राइमरी अपने मेमोरी सॉकेट को चेक करेंगे, यानी कोई पिन टूटी तो नहीं है। यदि फिर भी मेमोरी कार्ड काम नहीं कर रहा है तो डेफिनेटली आप बोल सकते हैं कि मेरे mobile phone के एमएमसी सॉकेट में जितनी भी सप्लाई है सीपीयू से आती है। हाँ, हो सकता है कि बीच में कोई ड्राइवर लगा हो, यानी आईसी लगी हो। तो ये मेरा मेन मकसद था आपको ये block diagram समझाने का। मुझे उम्मीद है कि ये block diagram को समझने के बाद ये आप जब रिपेयरिंग करेंगे तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और मैं उम्मीद करूँगा कि इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो इसी तरीके से आप मेरे वीडियोस को देखते रहें और यदि आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। धन्यवाद।